मैंने ये फसल्ड डिवाइस अपने टमाटर के क्रॉप ने इस्टॉल करा है और फसल्ड डिवाइस लगाने का कारण वाटर मेनेजमेंट और सही जानकारी मिले तो उसमें अपने हचुपी हेवी स्वाइल है तो उसमें वाटर मेनेजमेंट बहुत जरूरी है क्या होता था हम टेली फटिकेशन और पानी डेली अपने हिसाब से चलाते थी जो भी जितना लगता था, तो कभी ऐसा लगता था, ज्यादा हो गया, कभी कम हो गया, तो खसल कहीं न कहीं बीमारियों से घिर जाता था, पेथोजेन, अर्ली ब्लाइट के सिम्टम्स बहुं जल्दी दिखने लगते थी, अब इसको लगाने के बाद, जैसे टमाटर का टीप किया, मैंने उसके बाद फसल डिवाइस उसी समय मेरे इंस्टॉल किये, और उसके लगने बाद, पानी का मेनेजमेंट करना बहुंत असान हो गया, ये फसल डिवाइस में दो सिंसर लगा हुआ है, जो कि मॉइस्चर को इंडिकेट करता है, एक अपने प्राइमरी रूट को इंडिकेट करता है, और एक सेकेंडरी रूट को, जो कि अपने मिट्टी में उपर की सतह की नमी को बताता है, और एक सेंसर नीचे के इस तर में कितना पानी देना है, इसको इंडिकेट करता है, और एक सेंसर अपने टेंपरेचर का लगा हुआ है, जो कि मिट्टी में कितन तो उसके हिसाब से अपन पानी को मेनेज करते गए तो फसल यहानिकी बहुत अच्छा दिखने लगा और फटीगेशन भी इसके हिसाब से अपन जब पानी जरूरत लगता था तब फटीगेशन करते थी तो फटीगेशन भी कहीं न कहीं अपना कुछ फचीज से परसेंट का बचत दिखने लगा और इसका पेस्टी साइड और पेथोजेन के प्रती कंटीनिव अलाट अपने को मिलता रहा उसके हिसाब से अपन पेस्ट कंट्रोल करते गा मेनेजमेंट जो की बहुत असान लगने लगा अभी फसल डिवाइस लगाने के बाद फसल में पेस्ट और कर दवा थ गरभाते ती जो यसमें पहले ही अलर्ट कर देता है तो अच्छे सि इस प्रइक करके उसका कंट्रोल ले पा रहे टें तो फसल डिवाइस से जो अलर्ट आते हैं जैसे का आम आर्टर की खसल में कोन सा इनसेग लगना है कौन सा पेठोजन लगना है उसका अलरट direct के पहले सी छी हम को आ जाता है जैसे वलीप माइनर इसका मेंजर पेस्ट है उसके आनेक पहले ही यह अलरट पहले से दे देता है और इसमें दवाव अगरा जो भी pesticide में न संद भी करके बताता है या कोन सब पेस्ट सजेस्ट करता है इस पेस्टी सद जालना है और पेथोजन में जैसे early blight, late blight इसका भी continue alert देते रहते हैं मौसम जब भी खराब होता है तब